हेलो दोस्तों, मैं हूं संदीप शर्मा और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको JavaScript की मदद से HTML element को Canvas में कन्वर्ट करना और Canvas से downloadable JPG या तो PNG image में कैसे कन्वर्ट करना है वो बताऊंगा। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने HTML file already create करके रखा है और यहाँ पे बॉयलर प्लेट भी लेके रखा है HTML का। अभी मैं यहाँ पे बॉडी टैग के अंदर में एक डिव टैग लूँगा, डिव, और इसका क्लास में दे देता हूँ कन्वर्ट। इसी डिव को हम बाद में Canvas में कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। और इसके अंदर, ये डिव के अंदर मैं एक पैराग्राफ टैग ले लेता हूँ और इस पैराग्राफ टैग के अंदर में मैं कुछ टेक्स्ट दे देता हूँ, और थर्टी वर्ड का टेक्स्ट दे देता हूँ। अभी देखते हैं वेब पेज में, अभी हमारा ये है HTML page और यहाँ पे और एक डिव लूंगा मैं और इसका क्लास दे देता हूँ मैं रिजल्ट, रिजल्ट। और ये जो रिजल्ट क्लास का डिव है इसमें हम बाद में ये कन्वर्ट क्लास का डिव को कन्वर्ट करके यहाँ पे शो कराएंगे। ये कन्वर्ट, कन्वर्ट क्लास का ये जो डिव है इसको Canvas में कन्वर्ट करके यहाँ पे रिजल्ट में शो कराएंगे, ठीक है। और अभी आते हैं यहाँ पे ब्राउजर में, हम HTML element को Canvas में कन्वर्ट करने के लिए html2canvas library का यूज करेंगे। यहाँ पे, यहाँ पे गूगल पे आके आपको html2canvas इस तरह से लिखोगे तो यहाँ पे फर्स्ट में इस आपको ये मिलेगा html2canvas.hotgen.com, इसका वेबसाइट ये है। और इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे इन्होंने फाइल दे के रखा है, JavaScript का फाइल। इसको ओपन कीजिए और इसको कॉपी कीजिए ये पूरा कोड, और यहाँ पे आके और एक फाइल क्रिएट कीजिए। मैं क्रिएट कर लेता हूँ html2canvas.js नाम से, ठीक है। और यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ वो जो हमने कॉपी किया था कोड, उसको html2canvas का कोड को यहाँ पे कॉपी करके मैंने पेस्ट कर दिया। अभी इसको क्लोज कर देता हूँ और यहाँ पे इंडेक्स HTML जो है यहाँ पे आके स्क्रिप्ट टैग लेके जो अभी हमने फाइल क्रिएट किया उसको लिंक करेंगे, ठीक है। अभी हमने इतना कर लिया और यहाँ पे नीचे में आएंगे और फिर से स्क्रिप्ट टैग लेंगे और यहाँ पे जो कोड हमें लिखना पड़ेगा वो लिखेंगे। अभी इसको बैक कर लेता हूँ और यहाँ पे इन्होंने बताया है इसका यूजेस, इसको कैसे यूज़ करना है। यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंटेशन में जाना है और डॉक्यूमेंटेशन में जाके यहाँ पे गेटिंग स्टार्टेड पे आइए तो इन्होंने यहाँ पे यूजेस दिया हुआ है, इसको इस तरह से यूज़ करो बोल के। तो यहाँ पे ये जो कोड दिया है इन्होंने, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे पेस्ट करूँगा। यहाँ पे देखिए इन्होंने क्या किया है, ये HTML2canvas ये एक मेथड मेथड है और इसके अंदर यहाँ पे आपको जो एलिमेंट आप Canvas में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसको देना पड़ेगा। इन्होंने यहाँ पे डॉक्यूमेंट की बॉडी को ही दे के रखा है, हम इसको हटा देंगे और क्या करेंगे कि यहाँ पे आते हैं और सेल्फ पे सेलेक्ट कर लेते हैं हमारा इस डिव को, ये जो कन्वर्ट क्लास का डिव है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। E L M element const element equal to document dot query selector dot convert convert. अभी हमने जो डिव को हमें कन्वर्ट करना था उसको सेलेक्ट कर लिया और उसको आके यहाँ पे दे दीजिए। हमने एल एम नाम से वेरिएबल क्रिएट करके सेलेक्ट किया तो मैंने यहाँ पे एलिमेंट दे दिया, ठीक है, एल एम लिख दिया। और ये प्रॉमिस रिटर्न करता है तो इन्होंने यहाँ पे डॉट then का यूज करके रखा है और यहाँ पे आपको Canvas रिटर्न होके मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, बॉडी पे ही, डॉक्यूमेंट की बॉडी पे ही जो Canvas रिटर्न करता है उसको अपेंड किया है। पर हम कहाँ पे अपेंड करेंगे, यहाँ पे ये रिजल्ट क्लास का जो डिव है इसमें अपेंड करेंगे। तो उसके लिए सेलेक्ट कर लेते हैं document dot query selector dot result dot result dot append, यहाँ पे Canvas को अपेंड करेंगे, Canvas. अभी देखते हैं दोस्तों यहाँ पे हमारा वेब पेज में, ये देखिए इसको इंस्पेक्ट कर रहे करूँगा मैं। यहाँ पे ये जो पहला ये एलिमेंट है इसको इसके एलिमेंट को इंस्पेक्ट किया तो हम हमारा ये है कन्वर्ट जो क्लास से हमने डिव बनाया था वो शो कर रहा है ये वाला। और यहाँ पे ये नीचे में ये रिजल्ट क्लास के अंदर यहाँ पे हमारा Canvas अपेंड हो चुका है। इस तरह से ये रिटर्न हो चुका है, Canvas में कन्वर्ट हो गया। अभी हम इसको इमेज में कन्वर्ट करेंगे, तो इमेज में कन्वर्ट करेंगे और उसको downloadable बनाएंगे, डाउनलोड भी करके देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये डिव टैग के बाद मैं आऊँगा और यहाँ पे मैं एक एंकर टैग लूँगा, इसको इसे छोड़ देता हूँ। यहाँ पे मैं इसको लिख देता हूँ डाउनलोड बोल के, ठीक है, डाउनलोड। देखते हैं वेब पेज में यहाँ पे अभी ये डाउनलोड का लिंक आ गया, इसको कोई क्लिक करेगा तो ये इमेज, ये जो Canvas है इस ये इमेज में कन्वर्ट होके डाउनलोड होना चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आइए और यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए Canvas को, let C B S canvas equal to document dot query selector query selector canvas.
canvas. तो अभी हमने ये जो Canvas रिटर्न कर रहा है किया था इसने, उसको हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। और इसके बाद में हम क्या करेंगे, हमारा ये जो हमने यहाँ पे एंकर एंकर टैग जो क्रिएट किया उसकी जो H R H R F होगा वो हम यहाँ से देंगे। पहले उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, document dot query selector, query selector ये एंकर टैग को सेलेक्ट कर लेते हैं। इसको मैं क्लास दे देता हूँ, क्लास यही लिख देता हूँ इसका क्लास नेम, और यहाँ पे आके डॉट ए। अभी एंकर टैग को भी हमने यहाँ पे सेलेक्ट किया, ठीक है। इसको मैं एक वेरिएबल के अंदर रख लेता हूँ, let a equal to anchor tag equal to ये हो गया। और इसको इसका एच आर एफ को देंगे हम a dot H R F equal to जो हमने ये Canvas सेलेक्ट किया है सी बी एस है इसका वेरिएबल नेम, और सी बी एस डॉट आपको यहाँ पे करना है टू डेटा URL। ये एक मेथड है, यहाँ पे पैरेंथेसिस लगाइए और इसको छोड़ देते हैं। और यहाँ पे आके जो हमारा एंकर टैग है उसका डाउनलोड को करेंगे a dot download, download equal to, यहाँ पे आपको जो फाइल नेम आप डाउनलोड कर, करवाना चाहते हैं वो देना है। यहाँ पे आपको फाइल नेम देना पड़ेगा एक्सटेंशन के साथ में, ठीक है। मैं दे देता हूँ H T M L to canvas dot P N G. ये जो टू डेटा URL ये जो रिटर्न करता है वो बाय डिफॉल्ट हमें PNG image return करता है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आते हैं वेब ब्राउजर पे। अभी मैं इसको यहाँ पे डाउनलोड बटन में क्लिक करूँगा तो ये हमारा डाउनलोड हो जाएगा। देखिए अभी मैंने यहाँ पे H T M L to canvas वहाँ यहाँ पे सेव करने को बोल रहा है। अभी इसको मैं सेव करूँगा तो ये सेव हो गया PNG image में, ठीक है। यहाँ पे सेव हो गया हमारा PNG image. और ये जो Canvas, ये जो Canvas है ना, ये Canvas में आप हाइट विड्थ सेट कर सकते हैं। वो कहाँ पे करना है जो कि, जो कि मैंने आगे में बताना थोड़ा भूल गया, तो अभी बता देता हूँ। यहाँ पे एलिमेंट के बाद में यहाँ पे आप ऑप्शंस दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या क्या दे सकते हैं, background color, हाइट, विड्थ और भी बहुत कुछ है, वो आप यहाँ पे ऑप्शंस यहाँ पे दे सकते हैं। तो अभी मैं एक बार background color दे के देखता हूँ, बैकग्राउंड सी background colour, और background color को मैं कर देता हूँ रेड। तो अभी देखिए यहाँ पे हमारा Canvas का background color जो है यहाँ पे चेंज हो जाएगा। इस तरह से आप यहाँ पे ऑप्शन दे सकते हैं, ठीक है। अभी हमने ये downloadable बनाया था और अभी यहाँ पे PNG आ रहा है, जो बाय डिफ़ॉल्ट जो PNG रिटर्न कर रहा है, उसको आप यदि चाहते हैं कि JPEG हो जाए तो उसके लिए यहाँ पे टू डेटा URL में यहाँ पे आपको देना पड़ेगा image स्लैश यहाँ पे JPEG, तो आपका ये JPG image में रिटर्न करेगा। जो Canvas आपने कन्वर्ट आप कन्वर्ट कर रहे हैं वो JPG फॉर्मेट में image रिटर्न करेगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आके भी इसको भी फाइल एक्सटेंशन चेंज कर दीजिए, JPEG लिख दीजिए, तो ये JPG फॉर्मेट में आ जाएगा। तो अभी आते हैं और यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर लेते हैं और इसको सेव कर लेते हैं, तो ये JPG image में आया है। अभी मैंने इसको ओपन करके आपको नहीं दिखाया था, तो अभी मैं ये पहला वाला PNG image को ओपन करके दिखा देता हूँ। अभी ये वाला हमारा PNG जो हमने डाउनलोड किया था वो है, और इसको क्लोज कर देता हूँ। और ये जो JPG image है ये वाला ये है। इस तरह से हमें JPG image मिला। दोस्तों इस तरह से कर सकते हैं आप Canvas को image में कन्वर्ट। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरा चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और thanks for watching this video.